हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे और खुश भी होंगे। आज हम बताएंगे आपको ये खूबसूरत लेस कैसे बनानी है, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वन थर्ड कप पानी लेंगे और तेज़ गरम करेंगे, पानी को बॉईल कर लेंगे। One fourth teaspoon glucose syrup mix करेंगे। बहुत आसानी के साथ ये बन जाती है, बस आपके पास ये लेस मैट होना चाहिए और तीन चार चीज़ों को आप बाय करें और ये ग्लू आप रेडी करके बना सकते हैं। One tablespoon tylose powder mix करेंगे। अच्छी तरह फॉक से मिक्स करेंगे और फिर हम पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे रेस्ट के लिए। और जितने वाइट इसमें पार्टिकल्स नज़र आ रहे हैं वो सब ख़त्म हो जाएंगे। मिक्स करेंगे और one tablespoon cornflour, half tablespoon icing sugar add करेंगे और मिक्स करेंगे। तो जब तक हम ये मिक्सिंग करते हैं, न्यू मेंबर्स को वेलकम करते हैं। असद खान, नाहिद फ्रॉम पेशावर, उनको अपने चैनल पर वेलकम करते हैं। उन्होंने बहुत प्यारा कमेंट किया है, कहती हैं मैं रोज़ाना आपकी वीडियो देखती हूँ, थैंक यू सो मच, बहुत सारी दुआएं और प्यार हमारी तरफ से। हीर सम, वो कहती हैं मैंने भी आपको सब्सक्राइब किया है और आप बहुत अच्छे अंदाज से समझाती हैं, थैंक यू सो मच। आपको अपने चैनल पर वेलकम करते हैं। नीतू शर्मा, उन्होंने कमेंट किया है केक पर राइटिंग के लिए यूज़ होने वाले और भी ऑप्शन क्या हैं वो भी शेयर करें, ज़रूर किसी वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। लेट्स कुक विद आसिया, उन्होंने कहा है फुल वीडियो वॉच की है, ज़बरदस्त रेसिपी है, ये कॉस्टली नहीं पड़ती कंडेंस मिल्क की वजह से, बिल्कुल ऐसा है। अब हम वाइट फूड कलर मिक्स करेंगे। जब भी हमें अगर ये पेस्ट कलर वाला रेडी करना है तो भी हमें वाइट कलर ऐड लाजमी करना है, ताकि जो भी हम फूड कलर ऐड करें वो ब्राइट कलर हो। तो हमें वाइट लेस बनानी है, हम कुछ ड्रॉप्स और वाइट कलर ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे। किसी वीडियो में आपको कंडेंस मिल्क बनाना भी बताएंगे। रेहाना खावर, उनको अपने चैनल पर वेलकम करते हैं। उनके बहुत सारे क्वेश्चन हैं। उन्होंने कहा है चॉकलेट स्पॉन्ज बता दें, तो वो हमारे चैनल पर बहुत सारी वीडियोस अपलोड है, आप विजिट कर सकते हैं हमारे चैनल पर। एयरब्रश का होना ज़रूरी है? बिल्कुल नहीं।
वन टेबलस्पून हम पानी ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे अच्छी तरह ताकि स्मूथ पेस्ट रेडी हो और लेस मैट पर स्प्रेड कर सकें। और उन्होंने कहा इसमें कौन सा कलर यूज़ करें, तो कलर तो फूड कलर ही इसमें ऐड कर सकते हैं क्योंकि केक के ऊपर स्प्रे करने के लिए एयर ब्रश का इस्तेमाल किया जाता है, तो इतना महंगा एयर ब्रश खरीदने की क्या ज़रूरत है। मैनुअल एयर ब्रश भी आता है, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब लेस मैट के ऊपर हम ये पेस्ट स्प्रेड करेंगे। जो भी लेस मैट आपके पास हो आप उसी के ऊपर ये लेस रेडी कर सकते हैं। साइम शाह, आयशा फयाज, सादिया शाहजेब, उन सबको अपने चैनल पर वेलकम करते हैं। हरफन मौला, जायकेदार कुकिंग विद दिया, ऑल इन वन, इन सबको अपने चैनल पर वेलकम करते हैं। बहुत प्यारे कमेंट हैं सबके। अब स्प्रेड कर रहे हैं हम लेस मैट के ऊपर। कूल एडिट्स, उनको अपने चैनल पर वेलकम करते हैं। उन्होंने बहुत ही प्यारा कमेंट किया है, बहुत सारे हार्ट्स, बहुत सारे अमोजी भेजे हैं और केक की बहुत ही तारीफ़ की है। थैंक यू सो मच इतने प्यारे कमेंट के लिए। बहुत सारी दुआएं, प्यार हमारी तरफ से आपके लिए। हमारे तमाम व्यूवर्स जो हमारी वीडियोस देखते हैं, हमें बहुत प्यार देते हैं, हम तहे दिल से उनके शुक्रगुजार हैं। अब हम हार्ड रैपर लेंगे और अच्छी तरह लेस मैट पर क्लियर करेंगे, एक्स्ट्रा पेस्ट को हटा देंगे ताकि लेस अच्छी खूबसूरत नीट रेडी हो। यहाँ हम ये पेस्ट रेडी की है टाइलोस पाउडर के साथ, तो ये चार से छः घंटे में गर्मी के मौसम में ड्राई हो जाती है। आप सेम डे अगर केक का ऑर्डर हो तो ये चार से छः घंटे पहले रेडी कर सकते हैं। जैसे अगर आपने शाम को छः सात बजे केक देना है तो आप ग्यारह बज बारह बजे ये लेस रेडी करें और ये ड्राई हो जाएगी जब तक आपका केक डिलीवर होने का टाइम होगा, आप केक पर आराम से लगा सकते हैं। तो बहुत आसान रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, फीडबैक दीजिएगा। अब चार घंटे में लेस ड्राई हो चुकी है। आहिस्ता आहिस्ता साइड से निकालेंगे ताकि लेस टूटे ना। यहाँ लेस निकालते हुए बहुत एहतियात से हमें लेस मैट से लेस को निकालना है।
यहाँ देखें, आप ये तरीका भी इख्तियार कर सकते हैं। बहुत अच्छी लेस रेडी हुई है, सॉफ्ट है। कैसी लगी आपको हमारी ये आज की वीडियो? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार कीजिएगा और जो भी आप जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं बेकिंग से रिलेटेड, कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमें बताइए। हम आपके लिए वीडियो बनाएंगे। जो भी हम जानते होंगे उस बारे में ज़रूर आपको बताएंगे। हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। तमाम व्यूवर्स के बहुत प्यारे प्यारे कमेंट्स होते हैं। तो यहाँ देखें, लेस रेडी है और बहुत सॉफ्ट रेडी हुई है। ये देखें, एक मुट्ठी में देखें पूरी लेस आ रही है, हार्ड नहीं है। तो लेस बनाइएगा और फीडबैक दीजिएगा। तो चलती हूँ, दुआओं में याद रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।